कुछ kitchen tips ऐसे होते हैं ना जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा काम के होते हैं, छोटे-छोटे होते हैं बट काम के होते हैं। आज मैं आप सबके लिए पांच ऐसे kitchen tips लेके आई हूँ जो काफ़ी यूज़फुल है। Welcome to my channel, मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज की kitchen tips अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और पेज को फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर ले, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। तो सबसे पहला useful tips है ग्रेटर को लेकर। देखिए ये जो हमारा कद्दूकस करने वाला जो टूल है ना, सभी के किचन में होता है और ये लगभग कई तरह के होते हैं, बड़े छोटे और इससे भी छोटे वाले भी होते हैं चीज़ ग्रेट करने वाले। तो मेरे पास ये तीन है और जो बड़ा वाला है जो सभी के घर में मिल जाएंगे क्योंकि ये पुराने ज़माने से सभी के घरों में चलते ही आ रहा है। तो यहाँ पर हमें ग्रेटर की धार तेज़ करनी है। तो ग्रेटर की धार कैसे तेज़ करेंगे, तो उसके लिए आपको ले लेना है सैंड पेपर। और देखिए यहाँ पे सैंड पेपर को ना आपको उल्टी दिशा में इस तरीके से आपको करना है, जैसे हम कद्दूकस करते हैं ना उस तरफ से आपको नहीं करना है। मैं जैसे आपको दिखा रही हूँ ना बस उसी तरीके से आपको करना है। हम ग्रेट करने के लिए क्या करते हैं, कोई भी चीज़ हमें ग्रेट करना, अदरक हुआ, लहसुन हुआ, जो भी चीज़ें ग्रेट करनी होती है तो हम क्या करते हैं ऊपर से लेके नीचे तक जाते हैं। यहाँ पर आपको ऊपर से लेके नीचे नहीं जाना है, नीचे से लेके ऊपर आना है। और इस तरीके से ना आपको इसे थोड़ा टाइम लगेगा इसको करने में। जैसे मेरे पहले वाला जो था एकदम नया था तो मैंने उसे कम ही घिसा है, लेकिन जो पुराना वाला है ना उसको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम दीजिएगा, मतलब जैसे दस से बारह बार इसे इस तरीके से घिसना है और फिर जाके आपका जो ग्रेटर है एकदम तेज़ हो जाएगा और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा इस तरीके से। तो जो भी आपके पास ग्रेटर है ना, इस सैंड पेपर से आसानी से आप उसकी धार तेज़ कर सकते हैं। और देखिए सैंड पेपर हार्डवेयर की दुकान पे आसानी से मिल जाएगा और सभी के घरों में ये मिल ही जाता है। और यहाँ पे देखिए जैसे मैंने ग्रेट किया आपको दिख रहा है कि जगह क्लीन है और ये क्लीन है, बट यहाँ पे बहुत ज़्यादा काला काला जो है ना इसके गिर जाते हैं। तो आप एक बार इसे क्लीन करने के बाद ही आगे यूज़ करें, कोई भी चीज़ ग्रेट करें। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं, अगला useful tips देख लेते हैं। देखिए सभी के घर में ये पोहा होता है, जिसे चूड़ा भी बोलते हैं। ऐसे पोहा तो जब ये बन जाता है, तड़का लग जाता है तभी बोलते हैं, लेकिन हाँ, हम लोग इसको चूड़ा ही बोलते हैं। तो यहाँ पे जो चूड़ा है ना, जब कभी ढेर सारा आ जाता है तो कैसे रखे वो मैं तरीका आपको बता रही हूँ। तो यहाँ पर पहले चूड़ा को आपको इस तरीके से छान लेना, क्योंकि इसमें काफ़ी थोड़े छोटे-छोटे जो सूखी घास के पत्ते होते हैं, धान होता है, और कभी-कभी तो इसमें कीड़े भी आते हैं। कीड़े मतलब छोटे-छोटे ब्लैक कीड़े जैसे होते हैं जो चावल और गेहूँ वगैरह में होते हैं ना, तो उसी तरीके से इस पोहा में भी हो जाते हैं। तो एक बार इस तरीके से छान ले ताकि इसमें जितने सारे पाउडर है वो सारा गिर जाए और जो भी इसमें गंदगी है ना वो निकल जाए। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, इसे मैंने छान लिया और देखिए इस नीचे प्लेट में आप देख सकते हैं एकदम छोटे-छोटे ब्लैक कलर की कीड़ी है। जिसके घर में ढेर सारे चूड़ा होता है ना, तो वहाँ पर भी इस tips को अपना सकते हैं। जब भी आप बाज़ार से एक के जी दो के जी चूड़ा लाते हैं ना, उसे अच्छी तरीके से छानने के बाद ही किसी डब्बे में बंद करके रखें। तो यहाँ पर जो है ना चूड़ा जो भी डब्बा ले अच्छे से क्लीन करने के बाद, छानने के बाद चूड़ा डाल दे। फिर इसमें आप चाहे तो सूखी लाल मिर्ची तोड़ के डाल दीजिए या फिर इसमें लौंग डाल दीजिए। इससे आपका जो पोहा है बिल्कुल भी ख़राब नहीं रहेगा और जो है ना लंबे टाइम तक सही रहेगा। और और आपके पास चूड़ा अगर ज़्यादा क्वांटिटी में है तो इसमें थोड़ा सा लौंग की क्वांटिटी थोड़ा बढ़ा के डालिए, थोड़ा ऊपर नीचे कर दीजिए। और चूड़ा जो है ना सभी के घरों में पाए जाते हैं, कोई पोहा बना के खाता है, कोई दूध के साथ खाता है या फिर कोई दही के साथ खाता है, कोई फ्राई करके खाता है, तो सभी के घर में ये चीज़ मिल जाती है। तो अगर आपके पास है तो इस तरीके से रखिएगा, आपका जो पोहा है ना बहुत लंबे टाइम तक सही रहेगा। और ये tips अच्छी लग रही है तो प्लीज़ आगे शेयर करिएगा ताकि ये जानकारी सभी लोगों के पास पहुँचे। तो चलिए हम आगे बढ़ते अगला useful tips है। देखिए मलाई निकालने का बहुत सारा तरीका है, मलाई से मक्खन बनाने का तरीका बहुत सारा है। आप हाथ से ही बना सकते हैं और आपके पास मशीन है तो मशीन से ही बना सकते हैं, ग्राइंडर से बना सकते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना, हम हाथ का भी यूज़ कर लेते हैं। मैं तो कभी-कभी हाथ से भी बना लेती हूँ और बहुत अच्छा बन के तैयार होता है। अगर हम इस तरीके से मलाई जब भी आपको बनाना हो, खासकर गर्मी के दिन में, तो जो भी आपके पास मलाई है इस तरीके से हाथों से आपको अच्छी तरीके से फेंट लेना है। इस तरीके से फेंटना है। देखिए उंगलियों को फैला लेना है। जैसे हम जो हमारा हैंड बीटर होता है ना, क्या होता है उसमें एक लंबी लंबी सी पतली सी स्टिक सी बनी होती है स्टील की, उसी तरीके से आपको हाथों से ही मिक्स करना है। जैसे ही आप अच्छे से मिक्स करेंगे उसके बाद इसमें थोड़े से आइस क्यूब या फिर बर्फ़ पानी डाल दीजिए एकदम ठंडा। उसके बाद अच्छी तरीके से फेंटना है। सेम इसी तरीके से आपको फेंटना है। उसके बाद इसमें डाल दीजिए ठंडा पानी। गर्मी के दिन में ठंडा पानी से ही करिएगा, इससे मलाई जो है बहुत जल्दी निकल के तैयार हो जाती है। और मेरे को सबसे आसान तरीका यही लगता है कि अपने हाथों से काम करो। कभी-कभी क्या होता है इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें काम नहीं करती, कभी ख़राब हो जाता है या फिर कभी-कभी गर्मियों में खासकर लाइट चली जाती है तो ये प्रॉब्लम आती है। तो आप कभी हाथ से भी निकाल के देखिएगा, बहुत अच्छा मक्खन निकल के तैयार हो जाता है। और इसे निकालने के बाद दो से तीन बार अच्छे से पानी से इसे वॉश कर लीजिएगा। फिर आप इसे घी बनाइए और जो इसका पानी बच जाता है ना उसे भी हम फेंकेंगे नहीं। जो ये दूध जैसा दिख रहा है ना, इसे क्या कीजिए थोड़ा सा गर्म कर लीजिए, इसमें विनेगर डाल दीजिए और आप फिर इसे छान लीजिए, तो हमारा पनीर बन जाएगा। आप इसके कोफ्ते बना सकते हैं या फिर पराठे में कोई मिक्स वेज पराठा बनाए उसमें डाल दीजिए, फिर आप पराठा बना के भी खा सकते हैं। बहुत छोटा सा tips है लेकिन काम आने वाला है, प्लीज़ आगे शेयर ज़रूर करिएगा। और हम आगे बढ़ते अगला जो tips है खास लेडीज़ के लिए है, लेडीज़ हो लड़की हो सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और मेकअप करना तो खास हर लेडीज़ को और हर लड़की को बहुत ज़्यादा पसंद होता है। तो हम मेकअप जब करते हैं महंगे से महंगे और तो सोचते हैं कि थोड़ा टाइम लंबे टाइम तक वो हमारे फेस पे टिका रहे। तो उसमें से यही एक tips है कि जब भी आप लिपस्टिक लगाते हैं खासकर गर्मियों के दिन में तो वो फैल जाता है। तो यहाँ पर आपको एक सिंपल सा उपाय बता रही हूँ जिससे आपकी लिपस्टिक चाहे कोई भी लगाइए बिल्कुल फैलेगा नहीं और लंबे टाइम तक आपके जो होंठ के ऊपर चिपका रहेगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे लिपस्टिक लगा ली है, दो तरीके की लगाई है मैंने, एक मैट वाली है और एक थोड़ा सा नॉर्मल जो होता है वो वाली है। अब यहाँ पर हमें ले लेना है पाउडर, तो कोई भी पाउडर ले लीजिए। देखिए मैं यहाँ पे पॉन्ड्स पाउडर ले रही हूँ, जो भी आपके फेस पे सूट करता है वही वाला लीजिए, क्योंकि इसे हम फेस पे यूज़ करने वाले मैं आपको हाथ पे करके दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से पहले जब मैंने लगाया, देखिए हाथों में लग गया, जैसे मैंने पोछा वो लग गया हाथ में, लेकिन जब पाउडर लगाएंगे और थोड़ी देर बाद इसे हम झाड़ देंगे, थोड़ी देर बाद नहीं मतलब लगाया उसके बाद आप पाउडर लगा लीजिए, फिर इसे झाड़ लीजिए। और देखिए मैं कपड़े से झाड़ रही हूँ, बिल्कुल भी इस छूट नहीं रहा है। और मैं हाथों से भी करके दिखाऊंगी आपको रगड़ के। देखिए इस तरीके से उंगलियों से रगड़ेंगे, बिल्कुल भी उतरेगा नहीं। और, और जब आप फेस पे लगाते हैं, अपने होंठ पे लगाते हैं लिपस्टिक, तो इस तरीके से नहीं पोंछिएगा। आप क्या कीजिएगा, लिपस्टिक लगाने के बाद कोई भी ब्रश से पाउडर लगा लीजिएगा, जो भी आपके फेस पे सूट करता हो। उसके बाद टिश्यू पेपर ले लीजिए या फिर कोई कॉटन सॉफ्ट कपड़ा ले लीजिए, उसके ऊपर फिर आप हल्के हल्के जैसे कपड़े को मुंह के अंदर दबाइए, फिर छोड़िए, फिर उस तरीके से करेंगे तो आपका लिपस्टिक जो है ना लंबे टाइम तक टिका रहेगा। एकदम सिंपल सा tips है, अपना के देखिएगा, खास गर्मियों के लिए है। अब चलिए मैं आपको धो के भी दिखाती हूँ, ये धोने से भी नहीं छूट रहा है। देखिए मैं आपके सामने पानी से धो रही हूँ। तो सिंपल सा tips है, अपनाइएगा खास समर के लिए। और पसंद आए तो जितना हो सके अपने फैमिली फ्रेंड से शेयर करिएगा, जो और जितना हो सके इसे शेयर करें। और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको thank you बोल सकूँ। इसी तरीके नए नए kitchen tips और रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Bye bye.